कौन सी फिल्म के शूट के लिए रितिक भरेंगे सर्पिया के लिए उडान। क्रिश फोर मूवी से रिलेटिट कुछ इंट्रस्टिंग बाते। फ्लाइंग जट्स, सूपर सिंग, रावन जैसी सूपर हीरोज को पीछे छोड़ अब वापस सिल्वर स्क्रीन पर छाने वाला है क्रिश फोर का जादू। जी हाँ, 15 साल बाद अब वापस लोट रहा है। जिसमें वीजूल एफेक्स का केल ज्यादा है कहानी से। ऐसे में जहां अभी तर फुरुष फ्रेंचाइजी की फिल्मों में वीएफेक्स काम इंडियन फॉर्म प्रसाद एफेक्स की टीम जिसमें सौ से अधिक स्पेशलिस्ट के साथ काम किया था मार्क कॉल्फ और फ्रेंच बुमास ने वीजूल एफेक्स की पर आने वारे फुर्ष फोर इस बार दिखेगा शारुखांग की वीएफेक्स कंप्टी रेट चिलीस का वीएफेक्स का वीजूल करका। शारुख की रेट चिलीस वीएफेक्स कंप्टी 2005 में बनी जिसने आने के बाद काफी बहतरीन फिल्मों में अपने वीएफेक्स का जल्वा दिखाया है। अपने वीएफेक्स का किताब बिला और एशिन फिल्म अवाड के लिए नौमिनेट भी की गई थी इस बाद फैन और जीरो जैसे फिल्मों में वीजूल एफेक्स का सरहानी एकाम दी थी था। कि उन सब फिल्मों में उनके एक कंपनी ने VFX कान को काफी पसंदी किया गया है लोगों द्वारा ऐसे में राकेश रोशन घ्याने वाले फिल्म क्रुश्पोर में रेड चिलीज की VFX कंपनी को लेना सही पिंजल लग रहा है पर VFX के चक्ते ही फिल्म में आ सकते है जीले ऐसा हम नहीं क्रुश्पोर के राइटर का कहना है जी हाँ आप ने एक इंटर्व्यू में राइटर रॉबिन भाट ने कहा कि फिल्म की शूटिंग में काफी वक्त है इसलिए क्योंकि फिल्म में काफी special effects हैं ऐसे में इसका pre-production भी काफी लंबा चलेगा करीबन एक साल तक टेक्निकल काम बहुत है उसे ही पूरा करते करते काफी वक्त जाएगा अब कितना जाएगा इसका अंदाजा अभी नहीं है पर हाँ फिल्म की शूटिंग शूरू होने में 2022 या 2023 तक का वक्त लग जाएगा ऐसा तो अब हमें लग रहा है क्रिश्पोर के आने में तो काफी समय है वही रितिक अपनी एक और आने वाली फिल्म विक्रम वेताल की रिमेक के शूट के लिए जल्द ही सर्विया के लिए उडान भरते नजर आएंगे सैफ अली खांसन अब देखना है कि इतने एक के बाद एक फिल्मों के बीच तब शुरू होती है क्रिश्पोर की शूटिक तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको रेट चुलीज की विएफिक्स कंपनी का काम कैसा लगा है और इसके साथ ही हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चानल का सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए बॉलीग्रैट स्टूडियो और देखते रहिए बॉलीज ना भूलें